नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं टाडाजा टैबलेट के बारे में कि जो पुरुषों के अंदर उनकी दोनों समस्याओं को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। पहली समस्या मतलब कि शीघ्र पतन की समस्या की जिसको हम प्री मैच्योर इजैक्यूलेशन कहते हैं, और दूसरा प्रॉब्लम मतलब कि नपुंसकता की जिसको हम इरेक्टाइल डिस्फंक्शन कहते हैं। तो दोनों प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। तो उसकी डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में कि जानेंगे कि उसका डोज वगैरह क्या है, उसका मेन साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह क्या हो सकती है, कौन से वार्निंग्स रहते हैं और किस तरह से आप उसका सही उपयोग कर सकते हैं। तो डिटेल में जानते हैं टाडाजा टैबलेट के बारे में और सीखते हैं उसके बारे में डिटेल में। तो ऐसी बहुत सारी दवाइयों के बारे में आप सीख सकते हैं मेडिसिन कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे, या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं टाडाजा टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन की जो कॉम्बिनेशन में है कि जो प्रीमैच्योर इजैक्यूलेशन और ED की समस्या को ठीक करता है। एक दवाई जो उसके अंदर है वो है टाडालाफिल है कि जो 10 मिलीग्राम जितना प्रेजेंट है, और दूसरे मेडिकेशंस की हम बात करें तो डैपोक्सेटिन की जो 30 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट होता है। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो लिनक्स लेबोरेटरीज जो उसके मैन्युफैक्चर है और उसका हेडक्वार्टर्स चेन्नई में है, इंडिया के अंदर। आगे जानते हैं उसके लेबल के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टाडाजा जो है उसका ब्रांड नेम है और लिनक्स लेबोरेटरीज उसके मैन्युफैक्चर है। येलो कलर की ये टैबलेट्स आती है और फिल्म कोटेड टैबलेट रहती है। यहाँ पे आप लेबल के ऊपर देख सकते हैं कि यहाँ पे जो वो लिखा है कि फिल्म कोटेड टैबलेट है और स्पेशली जो उसका येलो कलर है वो येलो कलर रिस्पॉन्सिबल है क्विनोलिन येलो करके जो उसके अंदर कलर ऐड किया गया है उसके कारण ये येलो कलर के टैबलेट होती है। और लेबल में भी लिखा है कि इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू टाडालाफिल 10 मिलीग्राम है और डैपोक्सेटिन जो है उसके अंदर 30 मिलीग्राम जितना है। स्टोरेज की बात करें तो 30 डिग्री या फिर कम टेम्परेचर पे ये टैबलेट्स को स्टोर करनी होती है और लाइट एंड मॉइस्चर से प्रिवेंट करना होता है। शेड्यूल एच ड्रग के तौर पे ये होती है खासकर कि जिसके कारण आपको जो है वो जब भी रिटेल में बेची जाती है तो उसको प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही जो है वो बेची जाती है। यहाँ पे कंपनी की डिटेल आप देख सकते हैं कि लिनक्स लेबोरेटरीज जो है उसके मैन्युफैक्चर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो येलो कलर के टैबलेट्स जो हमने आगे बात की इस तरह से उसके अंदर क्विनोलिन येलो करके जो कलर है उसके कारण ये येलो कलर्स के टैबलेट है। तो टाडालाफिल क्या है? तो टाडालाफिल जो है वो P D E five inhibitor drug है कि जिसको हम फॉस्फोडाइस्टरेज फाइव इनहिबिटर कहते हैं, और सिल्डेनाफिल की तरह ही ये काम करता है, पर सिल्डेनाफिल से उसकी ज़्यादा इफेक्ट रहती है, ज़्यादा पोटेंट है एंड लॉन्ग एक्टिंग है सिल्डेनाफिल के कंपेयर में कि जो पॉपुलरली ईडी की समस्या को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। उसकी हाफ लाइफ हम देखें तो 18 आवर्स जितनी उसकी हाफ लाइफ है और ड्यूरेशन ऑफ एक्शंस रहती है 24 से 36 आवर्स जितनी। डैपोक्सेटिन की हम बात करें तो वो एक selective serotonin reuptake inhibitor drug है कि जिसको हम एसएसआरआई कहते हैं और ये मेडिकेशंस खासकर प्रीमेच्योर इजेकुलेशन की समस्या को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है कि जो खासकर 18 से लेकर 64 इयर्स के पुरुषों में यूज़ की जाती है। फिर बात करें कि जो के के मेडिकेशंस क्या करते हैं, जो इजेकुलेशन टाइम होता है उसको डिले करता है और प्री मैच्योर इजेकुलेशंस को ठीक करने में मदद करता है। तो उसी के कारण ये जो मेडिकेशन जो कॉम्बिनेशन में है कि जिसके अंदर टाडालाफिल भी है और डेपोक्सिटिन भी है, तो ये शीघ्र पतन और प्री मैच्योर इजेकुलेशन जो हम कहते हैं या फिर नपुंसकता, इरेक्टाइल डिसफंक्शन, दोनों की समस्या को ठीक करने के लिए जो है वो यूज़ की जाती है। तो पुरुषों के अंदर उनकी दोनों समस्याओं को एक ही टैबलेट जो है वो ठीक करती है। तो दो अलग अलग टैबलेट्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, एक ही टैबलेट लेने से दोनों समस्याएं जो आपकी ठीक होती है। तब डोज की हम बात करें तो ये टैबलेट जो है वो खासकर एक टैबलेट खासकर ली जाती है तीस मिनट पहले रिलेशंस बनाने के, या फिर अगर एक टैबलेट से नहीं हो रहा है प्रॉब्लम सॉल्व तो पेशेंट जो है मैक्सिमम दो टैबलेट जो वो ले सकता है तीस मिनट पहले। पर ख़ास ये ध्यान रखना है कि दो से ज़्यादा कभी भी टैबलेट ना खाए, बिकॉज उसके कारण जो है वो बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स भी आपको हो सकती है। वर्किंग की हम बात करें तो जो टाडालाफिल है वो क्या करता है, जो मसल्स होते हैं उनको रिलैक्स करता है और जो आर्टरीज होती है उनको भी रिलैक्स करता है, जिसके कारण ब्लड फ्लो जो है वो इंक्रीज होता है और ब्लड फ्लो इंक्रीज होने के कारण इरेक्शन बनाए रखने में जो है वो काफ़ी मदद होती है और इसके कारण वो जो ईडी की समस्या को ठीक कर देता है। और हमारा दूसरा मेडिकेशन की जो है डापोक्सेटिन की जो सेरोटोनिन ट्रांसपोर्टर्स होते हैं उनकी एक्टिविटी को इनहिबिट कर देता है, जिसके कारण ये क्या करता है, सेरोटोनिन के जो एक्शन है वो इंक्रीज करवा देता है जो पोस्ट साइनेप्टिक क्लैफ्ट होते हैं वहाँ पे, और जिसके कारण इजेक्यूलेशन टाइम जो है वो आपका डिले हो जाता है, कि जिसके कारण ये मेडिकेशन लेने के बाद जो प्री मैच्योर इजेकुलेशन की समस्या भी ठीक हो जाती है। तो अब जानते हैं उसके ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस के कौन सी दवाइयों के साथ टाडाजा टैबलेट जो है वो इंटरेक्शंस कर सकती है। तो अगर आप एम्लोडिपिन ले रहे हैं, लिसिनोप्रिल कोई ले रहा है, लॉसार्टन, मेटाप्रोलोल, रियोसिगाउट या फिर टामसुलोसिन जैसी दवाई आप ले रहे हैं तो उसके साथ कॉम्बिनेशन में ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें, या फिर नाइट्रोग्लिसरीन आप ले रहे हैं, कीटोकोनाजोल या फिर इट्राकोनाजोल जैसे एंटी फंगल दवाई को ले रहा है तो उसके साथ भी ये मेडिकेशन कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें। फिर इरिथ्रोमाइसिन, क्लेरिथ्रोमाइसिन जैसे एंटीबायोटिक कोई ले रहा है, रिफाम्पिसिन, फिनोबार्बिटल या फिर आप फिनेटोइन ले रहे हैं, तो ये सभी दवाइयों के साथ जो है वो हमारा ये मेडिकेशन जो है वो इंटरेक्शंस कर सकता है, उसके कारण साइड इफ़ेक्ट्स और बढ़ सकती है या फिर आपको कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो कभी भी कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें। फिर दूसरी दवाई है जैसे कि कार्बेमेजेपिन है, रिटोनाविर, सेक्विनाविर, नेल्फिनाविर, ट्रामाडोल है, लिथियम है, नाफाजोलोडोन है, आइसोकार्बोक्साजिड है या फिर फिनेल्जिन है, सेलेजिलिन है, और ट्रेनिसाइप्रोमिन जैसे दवाइयाँ हैं। तो ये सभी के साथ ये मेडिकेशन जो है वो ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस करवा सकती है। तो कभी भी कॉम्बिनेशन ना बनाइए उनके साथ। फिर उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं जैसे कि डिजीनेस हो जैसा होना, हेडेक यानी कि सिर दर्द जैसा फील होना, स्टमक पेन मतलब कि पेट में दर्द होना, नोजिया वॉमिटिंग, कुछ लोगों को डायरिया हो जाते हैं, मेमोरी रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, बैक पेन होना, ड्राई माउथ होना। तो ये कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हो सकती है। कुछ सीरियस साइड इफेक्ट्स हम देखें तो ये मेडिकेशन लेने के बाद आप जो है वो ग्रीन कलर या फिर ब्लू कलर के बीच में आइडेंटिफिकेशन करना कई बार मुश्किल हो जाता है कि मतलब मान लो कि आपके सामने ग्रीन कलर भी है, ब्लू कलर भी दिया है, तो आप जो है वो दोनों के बीच में फ़र्क जो है वो महसूस नहीं कर पाते हैं। तो ये एक साइड इफेक्ट हो सकती है कलर आइडेंटिफिकेशन रिलेटेड। फिर लॉस ऑफ हियरिंग मतलब कि कान में कम सुनाई देना या फिर सुनाई देना ही बंद हो जाना, ये कुछ साइड इफेक्ट्स करवा सकती है। फिर कान में घंटी बजना, रिंगिंग इन द ईयर, और रेडनेस हो जाना आपके फेस या फिर नेक के एरिया में, और स्नफी नोज़ या फिर नोज मतलब कि नाक में से खून आना, तो ये कुछ सीरियस साइड इफेक्ट करवा सकती है। तो अगर ऐसी कोई भी साइड इफेक्ट होती है तो तुरंत आपको ये मेडिकेशन लेना जो है वो बंद कर देना चाहिए और आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को इन्फॉर्म करना चाहिए। फिर वार्निंग की हम बात करें तो ये अगर आपको नीचे रिलेटेड जो समस्या है जैसे कि पिगमेंटरी रेटिनोपैथी का कोई प्रॉब्लम है, ल्यूकेमिया का कोई पेशेंट है, एनीमिया का पेशेंट है, ऑलरेडी कान में कम सुनाई देता है या फिर हियरिंग लॉस का पेशेंट है, हार्ट पेशेंट है जिनका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में नहीं है, ऐसे लोग ये मेडिकेशन को कभी भी यूज़ ना करें। उसके अलावा समझो कि डैपोक्सेटिन भी उसके अंदर है तो 18 से कम एज के पेशेंट और 64 से ज़्यादा एज के लोग ये मेडिकेशन को यूज़ कभी भी ना करें। फिर अगर आपको ऐसा फील होता है कि चक्कर आ रहे हैं, एलर्जिक रिएक्शंस हो रही है, तो तुरंत ये मेडिकेशन को लेना चाहिए वो बंद कर देना चाहिए। तो तुरंत डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को विजिट करना चाहिए और दूसरे सेफ अल्टरनेटिव आप ले सकते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की हम बात करें तो लीवर प्रॉब्लम है, ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है, किडनी खराब है, हार्ट का पेशेंट है, बैंड पेनिस का इश्यू है, इरेगुलर हार्ट की रिदम से या फिर पेशेंट जो है वो स्ट्रोक का पेशेंट है, तो ये सभी कंडीशंस में भी टाडाजा टैबलेट को नहीं लेनी चाहिए।
फिर liver, mental problem, renal impairment, heart failure, irregular heart rhythm या फिर किसी को एसएसआरआई की एलर्जी है तो ये सभी कंडीशंस में यह मेडिकेशन लेने की सलाह नहीं दी जाती। तो ऐसे ही आप डिटेल में सीख सकते हैं मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर कि जैसे हमने आप यहाँ पे टाडाजा टैबलेट के बारे में सीखा, ऐसे बहुत सारी दवाइयों के बारे में आप सीख सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.